हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Filmy Khabri में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फिल्म tiger 3 के बारे में। उसे लेकर हमारे पास एक काफी बड़ा अपडेट सामने आया है, वही अपडेट हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम यहां हर रोज ऐसी ही बॉलीवुड से जुड़ी अपडेट्स लाते रहते हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान की फिल्म tiger 3 साल 2023 की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। इस मूवी का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। जैसा शाहरुख खान की फिल्म पठान में देखने को मिला, वैसा ही उत्साह सलमान खान की फिल्म tiger 3 को भी लेकर देखने को मिल रहा है। जब शाहरुख खान की पठान रिलीज हुई थी तो ऐसा लगा था जैसे कोई त्योहार है, जबकि सलमान खान की tiger 3 दिवाली के आसपास आ रही है। मतलब साल 2023 ईद में भाईजान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान रिलीज हो रही है। वहीं दूसरी तरफ इस साल दिवाली में भी फैंस को tiger 3 का तोहफा देने जा रहे हैं हमारे भाईजान। ऐसे में एक सवाल सबके मन में ये है कि क्या शाहरुख खान की पठान का जलवा कायम रहेगा या फिर सलमान खान की tiger 3 के साथ ही शाहरुख खान की पठान की बादशाहत खत्म हो जाएगी। तो आइए जानते हैं 5 पॉइंट्स के जरिए कि tiger 3 पठान के सामने कैसी रहेगी। सबसे पहले आता है सलमान खान का एक्शन। साल की शुरुआत में ही सलमान खान ने पठान मूवी में अपना जलवा दिखा दिया है। कैमियो रोल में एक्टर का जबरदस्त एक्शन देखने को मिला है। ये कहना गलत नहीं होगा कि पठान के साथ ही एक्शन सीक्वेंस में टाइगर की झलक देखने को मिली है। पहले से ही यह कहा जा चुका था कि सलमान की इस फिल्म में वे ऐसा एक्शन करने वाले हैं जैसा उन्होंने कभी नहीं किया है। अब ऐसा सुनकर तो किसी भी फैन की उत्सुकता काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। दूसरा पॉइंट है टाइगर फ्रेंचाइजी। सलमान खान के फैंस के लिए उनकी फिल्मों से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। उनकी फिल्म एक था टाइगर ने जबरदस्त कमाई की थी और फिल्म को फैंस द्वारा काफी पसंद भी किया गया था। इसके अलावा इसके दूसरे पार्ट टाइगर जिंदा है को भी फैंस का काफी सपोर्ट मिला था। अब इस फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म आने जा रही है। इस बार तो तैयारी भी पहले से काफी ज्यादा अच्छी है। ऐसे में ये देखने वाली बात होगी कि सलमान की इस फिल्म की उड़ान कितनी ऊंची होगी। पठान फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट था शाहरुख खान और सलमान खान का एक साथ स्क्रीन पर आना। दोनों की दुनिया भर में जबरदस्त दीवानगी है। सलमान खान और शाहरुख खान ने पठान फिल्म में एक साथ जबरदस्त एक्शन किया है और अब एक बार फिर दोनों साल भर के अंदर ही एक साथ स्क्रीन शेयर करते नजर आएंगे। ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं कि इसके लिए दोनों साथ में जल्द ही कुछ सीन्स भी शूट करने वाले हैं। अगला पॉइंट आता है कि बॉलीवुड भी अब हॉलीवुड की तरह अपनी नई फ्रेंचाइजी शुरू करने की तैयारी में है। यशराज फिल्म्स के बैनर तले जितनी भी बड़ी फिल्में बन रही हैं उनमें कोई ना कोई कैरेक्टर उनकी दूसरी फिल्म का होता है। इसकी शुरुआत बॉलीवुड में रोहित शेट्टी ने करने की कोशिश की थी। उनकी कॉप सीरीज इसका जीता जागता उदाहरण है। इसके अलावा अब यशराज की फिल्में भी फ्रेंचाइजी के तौर पर फैंस के सामने परोसी जा रही हैं, जिसमें कई सारे कलाकार कैमियो में नजर आ सकते हैं। लास्ट पॉइंट है दिवाली का रिलीज। सलमान खान हमेशा से ही अपनी फिल्मों को त्योहार में रिलीज करते हैं। सलमान की मूवी का मतलब होता है कि किसी न किसी बड़े त्योहार का मौका।
ऐसा ही उनकी फिल्म tiger 3 के साथ भी देखने को मिलेगा, जहां एक तरफ ईद के मौके पर सलमान खान की किसी का भाई किसी का जान रिलीज होने जा रही है। इसके बाद इस बार दिवाली के मौके पर एक्टर अपनी tiger 3 के साथ धमाका करने के लिए तैयार हैं। ढेर सारे फैंस इस मौके पर फिल्म देख सकते हैं। शाहरुख खान की पठान ने तो हजार करोड़ का आंकड़ा पार कर ही लिया है, लेकिन अब ये देखना होगा कि tiger 3 पठान का रिकॉर्ड तोड़ पाती है या नहीं। दोस्तों, इस वीडियो में तो केवल इतना ही, लेकिन अब आप यहां तक आ ही गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक किए बिना कहीं मत जाइएगा।